हेलो फ्रेंज वेलकमी चैनल स्टेडी वेट कार्टिक तुदेविल स्टेडी मैच्स क्लास 7 डेसिमल्स तो आज लोग मैच्स में पढ़ेंगे डेसिमल्स तो आज हम लोग सीखेंगे कि डेसिमल्स को एड और सब्सक्राइप करते हैं तो यहाँ पर पहला क्वेस्चेन है 16.8, 8.7, 0.94, 6.8, 7.7 हिए सब नंबर्स के हम लोग सम्लोक को एड करते हैं पहला हमोग यह सब को यह कोलम में लिखेंगे सबसे पहले 16.8 हम लोग लिखते हैं 16.8 तो जैसे कि हम लोग से में अब है आड में डिखेंगे में आद जाट कर सीमट्स को पर हम लोग आड से पहले लिखेंगे कॉलम में 8.7 तिसे हम लिखें एट पॉइंट् अब यहाँ पर 0.94 0.94 तीसा हम लिखेंगे 0.94 हम लोग अब यह देखना है कि यह जो decimal point वो सब aligned हो मलब कि एक ही point पड़ो तो 0.94 अब यहाँ पर यहाँ पर हम लोग 0 कर सकते क्योंकि अगर हम लोग decimal के बाल कोई number और इसकाट कितना भी 0 कर दें वाल्यू सेमी रहेगा इसके बाद हम लोग एक कर दियो जीरो अब 0.94 तक हो गया फिर 6.8 तो 6.80 हम लोग यह लिख सकते हैं क्योंकि वाल्यू फिर चेंज नहीं होगा फिर 7.77 तीसे हम लोग इस तरह लिख देते हैं अब इससे हम लोग काड़ेंगे सिंप्ली है जैसे कि हम लोग सिंप्ली नंबर्स काड़ कारते हैं वैसे हम लोग डेसिमल्स को भी आड़ करेंगे तो 7 प्लस 4 11 फिर 8 15 8 प्लस 8 16 16 16 हो गया फिर 23 और फिर 30 फिर 39 40 0 4 8 15 21 21 27 31 1 3 3 4 41.01 यह आ रहा है इसका आंसर तो इसका अंसर हो गया 41.01 7 प्लस 4 हो गया 11 1 1 फिर 8 प्लस 8 16 हो गया 16 प्लस 7 हो गया 23 23 प्लस 7 30 39 फिर 40 हो गया फिर 4 कैड़ी हो गया फिर 8 प्लस 7 हो गया 15 15 फिर 6 हो गया 21 प्लस 6 हो गया 27 तो 27 फिर या पर जो कैड़ी ता तो हो गया 31 वार निदर गया 3 यह पर वन ता तो 3 प्लस 1 4 तो 41.01 यह हो गया इसका आंसर तेस तरह समलुक देसिमल्स को एड़ करते हैं अब एक और क्वेस्टेन है 6.606 66.6 666 0.66 0.66 0.66 और फिर 0.66 यह सब काम लोगा आड़ करनो तेस अब थोड़ा कांफ्यूजिंग लग रहा पर हम लोग इसको भी सेमी वे में आड़ करेंगे पहले हम लोग इससे आपको लिखेंगे कॉलम में तो 6.606 इससे माम लोग अब लिख डिये तो यहां पढ़िये हो गया अब 66.6 इससे माम लोग इस तरह लिख सेके 66.6 अब हम लोग उसके बाद कितना भी 0 आड़ कर दे उसका वाल्यू चीज नहीं होगा तो हम लोग 0 और आड़ कर सकते हैं फिर 666 अब इस हम लोग को ध्यान में रखने हैं कि यहां पर कोई डेसिमल नहीं है 666 में तो यह हम लोग रखेंगे नमबर वाले पार्क में तो 666 अब यहां पर हम लोग आड़ कर देंगे 0.00 तब भी वाल्यू से में रखेंगे 0.000 अब यह 0.066 0.066 फिर लास्त में 0.66 0.66 फिर हम लोग एक और जीड़ आड़ कर देंग वाल्यू चेंज नहीं होगा तब हम लोग इससे आड़ करते हैं अब इससे अब लोग आड़ कर देंगे और फिर आंसर आजएको तो हम लोग यह देखना मेली डेसिमल आड़ करते हो समय कि यह सब अलाइंड हो लगकि यहां पर यह सेम हो यहां पर डेसिमल वाल्यू है जो सबका वह सेम हो तो 6 प्लस 6 होगे 12 हम लोग यह देखने के सारे लाइक हो यह सब्दा लाइक है तो 6 प्लस 6 12 हो गया 1 6 12 13 1 6 12 18 19 फिर यह दर वान गया 6 12 18 19 फिर 6 12 13 167 तो 739.932 यह हो गया इसका आंसर आप अब लोग करते हैं सब्ट्राक्त तो यह पड़ोगे 6 प्लस 2 12 1 6 प्लस 12 13 1 6 12 13 18 19 1 6 12 18 हो गया फिर आप पर 1 हो गया कैडी में 19 हो गया 6 12 13 1 हो गया फिर 6 7 अब हम लोग करते हैं सब्ट्राक्त तो डेसिमल्स को सब्ट्राक्त कर से करेंगे तो आप पर पहला क्वेशन है 14.79 फ्रॉम 72.43 तो हम लोग लिखते हैं 72.43 माइनस 14.79 अभी दोलों डेसिमल्स पह सब्ट्राक्त कर देंगे तो 13 माइनस 4 9 हो गया 4 फिर यह हो गया 13 माइनस 7 6 यह हो गया 11 माइनस 4 7 6 माइनस 15 तो यह हो गया इसका आंसर 57.64 अब दूसरा भी कुछ वैसे है 36.74 फ्रॉम 52.6 तो 52.6 अब यह हम लोग देख रहें कि यह दोनों डेसिमल्स लाइक नहीं है तो 6 का सेंट आगे अमनों लूग एक और जीरो एड़ कर देंगे थाकि यह दोनों यह हो जाए 36.74 माइनस 36.74 तो 10-4 हो गया 6 10-4 तो 15-7, 11-6, 5, और फिर 11-6, 5 हो गया, तो फिर ये 4-3, 1, तो 15.8, 6, 10-4 हो गया, 6, फिर ये बज़ गया 15, 15-7 हो गया, ये हो गया 11-6, 5, 11-5, फिर या से कारी हुआ, तो ये बज़ गया 4, तो 4-3, 1, ये हो गया इसका आंसर, तो इस तरीके समलब, डेसिमल्स को आड़ करते ह और शुक्तराक करते हैं, तब तीसरा कोईस्टेन है, वाट इस तुभी अङदे टो 63.58, वाट इस तुभी अधे टो 63.58 टो चैट 92, अब हम लोग को यहाँपर एक वैसे हैं, यहाँदे पर ग्वस्टेन है, की हम लोगको 63.58 में ऐसा कॉन से नंबर्रैं करना है, कि हम अम लोगे मिल जाए 92 तो इसके लिए हम लोग करेंगे सब्ट्राक्त सब्ट्राक्त करके हम लोगो वो मिल जाएगा किये कौन सरम्बर जिससे हम लोग 63.58 को एड़ करें और अउर आजाए 92 तो जाड़ा बढ़ा है 92 तो पहले हम लिखेंगे 92 अब दोनों को हम लोग लाइक ब गया तो फिर यह 9 हो गया तो 9-5 4 11-3 हो गया और 8-6 2 28.42 यह आणसर तो यह हो गया इसका अब क्वेस्चन था कि ऐसा कौन से नमबर है जिसमें हम लोग अगर 63.58 एड़ करें तो हम लोगो मिल जाएगा 92 तो इससे हम लोग क्वेस्चन को समझते तो अब यह कैसे हो अगा अ 24 तो हम लोगो मिल जाएगा 92 हम लोगो मिल लेगा 92 यह हो जाएगा इसका आंसर तेसलिया हम लोग इसे किया है सब्राप्त 0 1 8 9 10 11 12 6 7 8 28 हो गया यह 9 9-6 3 हो गया 10-8 2 9-5 4 हो गया यह और फिर यह आपर 10-8 2 9-5 4 11-3 होता है 8 हो गया और फिर यहापर 8-6 हो गया 2 तो 28.42 अब इसे हम लोग आड़ आड़ करो तो यह आजाएगा 92 8 प्लस 2 हो गया 0 1 5 प्लस 9 0 1 2 8 9 10 11 हो गया 12 1 6 7 8 9 तो 92.00 यह हो गया इसका आंसर तो क्वेसेन ता अगर का इसे कौन से नमबर है जिसमा हम लोग 63.58 करे 5 एड़ करे तो हम लोग मिल जाएगा 92 तो इसलिए हम लोग इसे करके देखें सब्ट्राक्त और फिर आंसर यह 28.42 अब हम लोग इसे वेड़िफाइब करके देखें लिए अड़ आंसर आड़ नाइटी तो यह हो गया इसका करेक्ट आंसर So, we will study more about decimals in the next video. Subscribe my channel and thank you so much for watching.